हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, राम राम, सलाम वालेकुम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से The Excel Academy में। हम साइकोलॉजी का रिवीजन कर रहे थे और इसी दौर में हमने कल व्यक्तित्व वाला टॉपिक स्टार्ट किया था और उसमें हमने कुछ डेफिनेशंस देखी थी, साथ ही साथ हमने देखा था व्यक्तित्व के प्रकार अलग-अलग दृष्टिकोण के आधार पर। ठीक है, उसमें हमने कहा कि शारीरिक दृष्टिकोण के आधार पर सेल्डन और क्रेशमर ने बांटा, शारीरिक द्रव्य के आधार पर हिपोक्रेटस ने बांटा और, अ, वैदिक दृष्टिकोण के आधार पर सत रज तम तीन भागों में बांटे गए। स्प्रिंगर ने समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण के आधार पर बांटा। तो ये सारी चीजें हमने कल डिस्कस करी थी और रिवाइज करा था और कल की क्लास का अच्छा रिस्पॉन्स रहा। आप लोग इतना कोऑपरेट करते हो कि चाहे क्लास लाइव हो रही हो, चाहे डिजिटल बोर्ड पे हो रही हो या व्हाइट बोर्ड पे, आप पढ़ने को तैयार रहते हो। तो आपकी ये जो चीजें हैं मुझे मोटिवेट करती है कि क्यों ना मैं वीडियो लेके आने को और इतनी सारी मेहनत करने को। और अब मैंने स्टार्ट कर दिया आपके लिए second grade के नोट्स प्रिपेयर कर रही हूँ मैं। तो, तो समर वेकेशन का पूरा फायदा मुझे उठाना है, तो इसके लिए मैं मेहनत कर रही हूँ, आपको भी मेहनत करना है, आप भी लगे रहो जब तक लक्ष्य प्राप्त नहीं हो जाए। वो विवेकानंद वाला कि जब तक लक्ष्य प्राप्त, प्राप्त ना हो जाए तब तक लगे रहो, वैसे हमें क्या होना है, लगे रहना है, है ना। तो मैंने स्टार्ट कर दिया second grade और first grade के साथ ही मैं नोट्स दोनों के साथ ही बना दूंगी। तो स्टार्ट करते हैं व्यक्तित्व के सिद्धांत से। व्यक्तित्व का सिद्धांत जो मनोविश्लेषणात्मक का सिद्धांत है, मनोविश्लेषण वर्ड जहां भी आ जाए तो आपको क्या करना है, आपको करना है फ्रायड करना है। ओके, मनोविश्लेषण वर्ड जहां भी आ जाए आपको क्या करना है, फ्रायड करना है। ठीक है, इस अब इसका जो फ्रायड ने जो सिद्धांत दिया था उसके तीन है, व्यक्तित्व की जो संरचना है या व्यक्तित्व की गति की है, ऐसे है ना। संरचना में दो मॉडल आते हैं व्यक्तित्व के, आकारात्मक मॉडल और गत्यात्मक मॉडल। तो व्यक्तित्व का जो आकारात्मक मॉडल है वो किसने दिया, ऑब्वियसली फ्रायड ने दिया। तो इसके तीन प्रकार है, इसने मन के तीन प्रकार बताए, चेतन, अचेतन और अर्धचेतन। मन के तीन प्रकार बताए। चेतन मन जो हम जिस अवस्था में जगे हुए होते हैं, ये केवल मन का दस परसेंट होता है, मन का एक बटा दस भाग होता है। और अचेतन मन जो होता है वो मन का नाइन्टी परसेंट होता है। हम जो सपने लेते हैं या सम्मोहन जो अवस्था होती है वो सारी किसमें होती है, अचेतन मन में। व्यक्ति की जो दमित इच्छाएं हैं वो कहाँ चली जाती है, अचेतन मन में चली जाती है। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आपको देखना है कि व्यक्तित्व पर जो सबसे ज्यादा प्रभाव डालने वाला मन होता है वो चेतन मन नहीं, वो अचेतन मन होता है।
हमें लगता है चेतन मन में ही तो हम जाग रहे होते हैं, चेतन मन में ही जो हम जागरूक अवस्था में होते हैं वो चेतन मन है, लेकिन चेतन मन व्यक्तित्व पे इतना प्रभाव नहीं डालता जितना अचेतन मन डालता है। अचेतन मन में जो दमित इच्छाएं हैं, जो अपनी इच्छाएं पूरी नहीं हुई हो या अपन जो सपने लेने की अवस्था में होते हैं, तो वो जो भी अवस्थाएं हैं वो सारे के सारी कहाँ चली जाती है, अचेतन मन। अचेतन मन भर भर भरा पड़ा होता है ना, है ना। और चेतन अर्ध चेतन मन है जो चेतन और अचेतन दोनों का आ, मिला जुला रूप है, यानी कि न तो वो पूरा चेतन है न ही अर्ध चेतन है। जैसे हम होता है कि अपनी गाड़ी की चाबी हमन कहीं रख देते हैं और फिर भूल जाते हैं, तो वो क्या है, वो अर्ध चेतन मन के अंतर्गत आता है। तो व्यक्तित्व का यह है आकारात्मक मॉडल जो कि दिया फ्रायड ने। अब हम देखेंगे व्यक्तित्व का गत्यात्मक मॉडल, और व्यक्तित्व के गत्यात्मक मॉडल में इन्होंने व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए, इड, ईगो, सुपर ईगो। जहां पे आपको केवल इतना याद रखना कि इड जो है, इड को बोला जाता है इदम, है ना। तो इड या इदम यह है व्यक्ति का दानव रूप, है ना। आपको ऐसे याद रखना है, दानव में आप मतलब दानव है तो क्या है, दानव है, राक्षस है, यानी कि ये अनैतिक है, नैतिकता नहीं है, है ना, और आदर्शवादिता इसमें नहीं है। फिर आता है ईगो और फिर आता है सुपर ईगो, ठीक है। तो इड ईगो, ईगो में ये व्यक्तित्व का मनुष्य रूप मान लो, ये क्या है, मानव रूप है, मनुष्य रूप है। और सुपर ईगो जो होता है वो देवता रूप है। तो देवता रूप क्या होता है, बहुत ज्यादा आदर्शवादी, बहुत ज्यादा नैतिकतावादी। और बहुत ज्यादा आदर्शवादिता या नैतिकतावादिता कहाँ से आती है, ये समाज सापेक्ष होती है। नैतिकता या आदर्शवादिता समाज सापेक्ष आती है, समाज से आती है। तो ये समाज की उपज है, ये करो ये मत करो, ऐसा करोगे तो ये अपने नैतिक आदर्शों के विरुद्ध हो जाएगा। तो ईगो क्या होता है, ईगो इनके बीच का है, न तो दानव रूप है ना देवता रूप है। तो न तो पूर्णतया आदर्शवादी होता है और न ही पूर्णतया अनैतिकता उसमें भरी हो, होती है। ईगो जो होता है इसको बोला जाता है कि वे ये व्यक्तित्व की कार्यपालक शाखा है। और जो इड होता है ये अचेतन मन का मालिक होता है। अचेतन मन जहाँ पे दमित इच्छाएं, जहाँ जो सपने लेना, सम्मोहन की जो अवस्था है, वो सारी अवस्थाएं क्या किसमें आती है, अचेतन मन में आती है, जो कि मन का 90% भाग होता है। तो इड जो होता है, इड अचेतन मन का मालिक है, जबकि ईगो जो है वो चेतन मन का मालिक है और इसको व्यक्तित्व की कार्यपालक शाखा भी कहा जाता है। तो यह है id ego super ego. Super ego बहुत ज्यादा आदर्शवादी होता है, जो बोलता है ये करो ये मत करो, है ना। और जो इड है, इड है इदम जो रूप है, दानव रूप है, खाओ पियो मौज करो के सिद्धांत पे ये काम करता है। जैसे एक चार्वाकों का सिद्धांत है, बहुत ही फेमस सिद्धांत है कि उधार लेकर घी पियो, चुकाने की चिंता मत करो, आगे चुकाने की बस आराम से जियो, ये जिंदगी है दो दिनों की, है ना, आगे के पल को कौन जाने, तो मजे लो, आराम से रहो। तो ये इड सिद्धांत है कि खाओ पियो मौज करो मजे लो, ठीक है। रीट कब होना है, लेकिन ऐसे इड इस चार्वाक वाले सिद्धांत पे नहीं बैठे रह जाना है। हाँ, मजे करो लेकिन मजों के साथ अपना जो कार्य है वो भी करते रहो। अलग अलग सिद्धांत देखो, हम देखते हैं आज मुकेश अंबानी है, अंबानी फैमिली है, जो भी है, बहुत पैसे वाला है या बहुत गरीब वाला है, लेकिन अगर मन में सेटिस्फेक्शन है ना, हम देखते हैं मजदूर भी खुश होते हैं, है ना, वो लोग भी खुश होते हैं, या मजदूर तो चलो बहुत अच्छे होते हैं। अपन देखते हैं कि रोड पे जो खड़े रहते हैं लोग और पैसे मांगते हैं, वो लोग भी खुश होते हैं, क्योंकि ज़िंदगी का नज़रिया सबका अलग अलग होता है। हम जिस चीज़ में अपनी खुशी ढूंढते हैं, खुशी उसी में मिल जाती है। तो ज़िंदगी को जिस तरीके से हमें जीना है, हमें प्रायोरिटीज़ अपनी डिसाइड करनी होगी और उसी के अकॉर्डिंग हमें जीना होगा। चलो, ये तो फालतू की चीज़ें हैं, हमें डिस हम रिवीजन कर रहे हैं और रिवीजन में हमने देखा व्यक्तित्व का आकारात्मक मॉडल, जिसमें मन के तीन प्रकार बताए, चेतन है, चंदन और अर्ध चेतन। और ये किसने बताया? फ्रायड ने। फ्रायड ने सबसे ज्यादा फोकस किस पे किया? काम प्रवृत्ति पे। काम प्रवृत्ति जिसको क्या बोला जाता है? लिबिडो बोला जाता है, ठीक है। अब एक और ये व्यक्तित्व का जो गत्यात्मक मॉडल है उसमें दिया इड ईगो सुपर ईगो, जिसमें आपको याद रखना इड मीन्स दानव, दानव रूप और ईगो यानी मानव रूप और सुपर ईगो यानी कि देवता रूप। आप इतना याद रखोगे तो आपको सारी चीजें समझ आ जानी है। ईगो जो हम मनुष्य करते हैं कि बहुत ज़्यादा आदर्श भी हम नहीं होते हैं, ठीक है, हम और बहुत ज़्यादा वो अनैतिक भी हम नहीं होते हैं। तो इनके बीच में हम बैलेंस रख के चलते हैं, जो कि व्यक्तित्व की, इसीलिए इसको बोलते हैं व्यक्तित्व की कार्यपालक शाखा, ठीक है। तो लिबिडो एक वर्ड आता है जो फ्रायड ने काम प्रवृत्ति के लिए लिबिडो वर्ड दिया था, तो लिबिडो को ध्यान रखना, लिबिडो मीन्स काम प्रवृत्ति। और फ्रायड ने सबसे ज्यादा फोकस ही किस पे किया? काम प्रवृत्ति पे। फ्रायड ने कहा कि शैशव अवस्था में काम प्रवृत्ति पाई जाती है, बाकी लोगों ने कहा कि नहीं, शैशव अवस्था में काम प्रवृत्ति नहीं पाई जाती है। इनका एक बहुत ही फेमस सिद्धांत है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। तो इन्होंने व्यक्तित्व जो इन, इन्होंने पांच भागों में बांटा कि स्टेज बताई कि सबसे जो जीरो से दो वर्ष की अवस्था है जो कि मुख्य प्रधान अवस्था है, फिर दो से तीन गुद्द प्रधान अवस्था की व्यक्ति जो बालक है वो मलमूत्र क्रियाओं के माध्यम से आ, काम क्रियाएं करता है, है ना, काम पे फोकस किया इन्होंने। तो पांच प्रकार बताए थे। ये पांच प्रकार कौन कौन से हैं ये हम देख लेते हैं। तो व्यक्तित्व के जो प्रकार बताए इन्होंने पांच प्रकार। एक वर्ड अच्छा अनेस्थेशिया मैंने लिख के रखा हुआ था, आपको बताना है कि अनेस्थेशिया का मीनिंग क्या होता है। एनेस्थेशिया इसका मीनिंग क्या होता है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स के अंदर, है ना। जैसे फ्रायड ने दो मूल प्रवृत्तियां बताई थी, एक वो इरोस, एक का नाम दिया था थेनाटोस। इरोस का मतलब होता है, ये ये ऐसे वर्ड आपको याद रखना है, इरोस का मतलब होता है जीवन मूल प्रवृत्ति और थेनाटोस का मतलब होता है मृत्यु मूल प्रवृत्ति। कुछ चीजें हैं जो और मुझे कुछ एक्स्ट्रा नोट्स में भी ऐड करनी है, मतलब अच्छी अच्छी चीजें निकाल के, वो एक बार मैंने जो मेनली कॉन्सेप्ट है वो आपके दिमाग में सेट कर दिया था, तो हम वो डिस्कस कर लेंगे सारी की सारी चीजें। हाँ, अब हम चलते हैं फ्रायड के सिद्धांत पे। तो फ्रायड के सिद्धांत में इन्होंने सबसे पहले जीरो से दो वर्ष की अवस्था को बताया मुख प्रधान अवस्था, यानी मुखा अवस्था। मुख प्रधान अवस्था का मतलब है मुख मुखा अवस्था, यानी कि बालक मुख में सारी चीजें क्या डालता है, पेन दे दो, कुछ भी दे दो, मुख क्रियाओं के मध्य चूसना, अंगूठा चूसना, ये सारी क्रियाएं क्या है कि मुख के माध्यम से काम क्रियाएं करता है बालक। तो इसको फ्रायड ने नाम दे दिया कि ये अवस्था जो है वो क्या है, मुखा अवस्था है, ठीक है। इसके बाद उन्होंने दे दिया कि एक दो से तीन वाली जो अवस्था है उसको नाम दे दिया गुद्दा अवस्था। दो से तीन वाली अवस्था को क्या दे दिया, गुद्दा अवस्था की बालक मल मूत्र क्रियाओं के माध्यम से काम क्रियाएं करता है, ठीक है। और ये है दो से तीन। इसके बाद में तीन से छह जो अवस्था है उसको दे दिया लिंग प्रधान अवस्था। और इसमें आप एक आता है कि आपसे क्वेश्चन मैं पूछ रही हूं कि ओडिपस जो ग्रंथि है वो किसमें पाई जाती है, ये ओडिपस पितृ ग्रंथि है या मातृ ग्रंथि है, लड़कों में पाई जाती है या लड़कियों में पाई जाती है। तो यहाँ पे बोला जाता है कि जो तीन से छह वर्ष की अवस्था लिंग प्रधान अवस्था होती है, इसमें बालकों में एक मतलब किसी ग्रंथि कौन सी है, आप कमेंट करे, करोगे मुझे कि जो लड़के हैं उनमें माता के प्रति प्यार होता है और जो लड़कियां हैं उसमें अपने पिता के प्रति प्रेम होता है। ये किस ग्रंथि के कारण होता है, ओडिपस ग्रंथि। ओडिपस आपको याद होगा, ओडिपस से मैंने कहा बॉयज में होती है, और इलेक्ट्रा जो है नाम से ही ऐसे लगता है ओडिपस थोड़ा मेल वर्ड है, तो बॉयज में पाई जाती है, और इलेक्ट्रा जो है वो गर्ल्स में पाई जाती है। तो इलेक्ट्रा गर्ल्स में पाई जाती है तो ये केस पितृ ग्रंथि होगी क्योंकि पिता के प्रति प्रेम होता है, और ओडिपस बॉयज में पाई जाती है तो आपको सोचना है कि बॉयज में पाई जाती है मीन्स ये कौन सी है, मातृ ग्रंथि है। मैंने याद नहीं करा हुआ, मैंने इतना याद करा हुआ कि अच्छा ओडिपस बॉयज में पाई जाती है, इलेक्ट्रा गर्ल्स में, तो इससे आप कनेक्ट कर लेंगे हम, ठीक है। तो जो ये थी लिंग प्रधान अवस्था। मुखावस्था जीरो से दो की बालक मुख के माध्यम से हर चीज मुंह में डालना, अंगूठा चूसना, है ना, तो ये मुख के माध्यम से काम करता है। गुदावस्था में की मलमूत्र क्रियाओं के माध्यम से तीन से छह जो होती है वो लिंग प्रधान अवस्था, जहाँ ओडिपस और इलेक्ट्रा ग्रंथि होती है। और इसके बाद में छह से बारह, छह से बारह याद आते ही मुझे याद आ जाती है बाल्यावस्था। और बाल्यावस्था, यहाँ बाल्यावस्था नाम नहीं दिया ना, यहाँ पे इन्होंने नाम दिया कि अव्यक्त अवस्था।
और हम जानते हैं कि बाल्यावस्था जो होती है थोड़ी निष्क्रिय होती है। अगर शारीरिक विकास के तौर पर देखें या मानसिक विकास के तौर पर देखें, बाल्यावस्था सबसे ज्यादा कम विकास होता है तो बाल्यावस्था में होता है। शैशवावस्था में अच्छा खासा विकास होता है और किशोरावस्था में बहुत सारा विकास होता है, लेकिन बाल्यावस्था में जो है मानसिक विकास या शारीरिक विकास सबसे कम पाया जाता है। और यहाँ पे फ्रायड ने भी बोला कि काम प्रवृत्ति नहीं पाई जाती, ये लोग थोड़े निष्क्रिय होते हैं और सुझाव ग्रहण करने की इनकी प्रवृत्ति पाई जाती है और टोली में भटकते हैं, निरुद्देश्य भटकते हैं। ये चीजें हैं जो आपको माइंड में याद ही रखनी चाहिए क्योंकि इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस आप सोल्व कर सकते हो। और कोल एवं ब्रूस ने बाल्यावस्था के लिए क्या बोला था कि ये जो है जीवन का अनोखा काल है। और क्वेश्चन ये आता है कि अच्छा जीवन का अनोखा काल है तो ये किस विकास के तौर पर, ये संवेगात्मक विकास के तौर पे बोला गया है कि जीवन का अनोखा काल है। और कल हमने बोला था कि अच्छा सीखने का आदर्श काल है जो किसने दिया और कौन सी अवस्था को बोला, तो आपने सही आंसर किया कि सीखने का जो आदर्श काल है वो शैशवावस्था को बोला जाता है। और ये वैलेंटाइन ने कहा। तो वैलेंटाइन ने व्यक्तित्व की डेफिनेशन दी थी कि ये जन्मजात और अर्जित प्रवृत्तियों का योग है। और वैलेंटाइन ने ही कुछ और डेफिनेशन दी थी जो हमने कल डिस्कस करी थी कि जैसे बाल अपराध के लिए बोला कि और कानून का उल्लंघन के रूप में जाना जाता है, और किशोर के लिए कि ये अपराध प्रवृत्ति विकास का नाजुक समय है। तो ये कुछ डेफिनेशन थी जो वैलेंटाइन से रिलेटेड थी। तो आज हम पढ़ रहे हैं कोल एवं पुरुष को, क्योंकि हम पढ़ रहे थे अव्यक्त अवस्था को, हमने पढ़ा तो आप पढ़ तो रहे थे अव्यक्त अवस्था को जो कि छह से बारह होती है, क्योंकि फ्रायड ने इसको अव्यक्त अवस्था बोला कि यह निष्क्रिय होते हैं, यहाँ पे काम क्रियाएं नहीं पाई जाती है छह से बारह। तो हमें याद रखना है कि छह से बारह तो बाल्यावस्था, और बाल्यावस्था क्या होती है, अव्यक्त अवस्था होती है, थोड़ी निष्क्रिय अवस्था होती है, ठीक है। ये सारी चीजें जो हमने मैंने अभी बताई वो आपको याद रखनी है, ठीक है। हाँ, इसके बाद आ जाता है छह से बारह हो गया, और बारह के बाद जननेंद्रिय अवस्था। तो यहाँ पे काम प्रवृत्ति सबसे ज्यादा पाई जाती है, या सेम जेंडर या अपोजिट जेंडर दोनों के प्रति प्यार जागता है, भाई भाभी वाली फीलिंग यहाँ पे आने लगती है, है ना। तो किशोरावस्था में भी हम देखते हैं कि सबसे ज्यादा जो घनिष्ठ मित्रता है वो इस यहाँ पे पाई जाती है, है ना, घनिष्ठ मित्रता यहाँ पे पाई जाती है। तो ये जो मैं इसमें याद ही रखना, यहाँ भाई की फीलिंग आ जाती है, भाई ये तेरा भाई और भाभी वाली फीलिंग। तो ये ध्यान रखना है कि जननेंद्रिय अवस्था में ये सब होता है। तो ये ये पांच अवस्थाएं बताई किसने, फ्रायड ने, है ना। तो ये फ्रायड के जो सिद्धांत है वो थे जो कि आकारात्मक मॉडल, गत्यात्मक मॉडल, और ये जो पांच अवस्थाएं बताई, कौन कौन सी अवस्थाएं फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं कि जीरो से दो मुख्य प्रधान अवस्था, दो साल तक का बच्चा हर चीज को कुछ भी चम्मच भी दो चम्मच भी आने लगा, कुछ भी मिला, आ, कीड़े मकोड़े भी मिले ना नीचे छोड़ दिया, कीड़े मकोड़े को मुंह में ले लेगा, है ना, सब चीजें मुंह में ले लेगा। तो ये कौन सी अवस्था, मुखावस्था जिसको बोला जाता है। तो जीरो से दो साल मुखावस्था इन्होंने बोली। फिर इन्होंने बोला दो से तीन वाला मल मूत्र क्रियाओं उसी में आनंद लेता रहता है, ये दे दिया फ्राइड है क्योंकि काम प्रवृत्ति पे इन्होंने ज्यादा फोकस किया।
उसके बाद इन्होंने बोला कि अच्छा तीन से छह वाला तो लिंग प्रधान अवस्था है, क्योंकि यहाँ पे माता और पिता के प्रति जो प्रेम है वो उमड़ता है, तो ओडिपस और इलेक्ट्रा जो ग्रंथियां हैं वो यहाँ पे विकसित होती है। और इलेक्ट्रा और ओडिपस को हमें ध्यान रखना है किसमें पाई जाती है, कौन सी होती है, पितृ ग्रंथि है, मातृ ग्रंथि है। तो ओडिपस से हम याद रखेंगे कि बॉयज में होती है, और बॉयज है मीन्स मातृ ग्रंथि है, और इलेक्ट्रा गर्ल्स में पाई जाती है, गर्ल्स में है मतलब पितृ ग्रंथि है, ऐसे हम याद रख लेंगे। और उसके बाद ये कौन सी होगी, तीन से छह, छह से बारह हमारी जो अवस्था है अव्यक्त अवस्था, क्योंकि ये है बाल्यावस्था। और फिर बारह से बाद में तेरह से जो अवस्था होती है वो जननेंद्रिय अवस्था, क्योंकि ये आ जाती है किशोरावस्था, एडोलेसेंस, और इसमें होता है भाई भाभी वाला प्यार। तो हम ऐसे याद रख लेंगे, तो ये क्लियर हो जाता है हमारे जो फ्रायड का ये सिद्धांत है वो, ठीक है। हाँ, इसके बाद हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ और सिद्धांत है, जैसे आ, कुछ नव फ्रायडवादी आए है ना, कार्ल युंग वगैरह, जो क्या फ्रायड की जो भी कमियां थी उनको सुधारा। एक आता है कि वैयक्तिक मनोविज्ञान जो है उसके जो रचयिता यानी कौन, प्रतिपादक कौन है, रचयिता क्या, प्रतिपादक वर्ड ज्यादा अच्छा रहेगा यहाँ पे, रचयिता तो कोई रचना करने वाला होता है। अच्छा, तो एडलर मनो एडलर आ गया, मेरे नाम ही आ गया। आपको ऐसे कनेक्ट होनी चाहिए चीजें। देखो वैयक्तिक मनोविज्ञान के जो पर मतलब प्रतिपादक है वो कौन है, तो वो एडलर है, ठीक है। वैयक्तिक मनोविज्ञान के कौन है प्रतिपादक, एडलर है, तो ये आपको ध्यान रखना है। एक आता है मानवतावादी सिद्धांत जो कि मैस्लो है, हम अधिगम में भी पढ़ते आए हैं या फिर से डिस्कस कर ले हैं। अनुभवजन्य सिद्धांत जो कि कार्ल रोजर्स का है, है ना, ये कुछ सिद्धांत है। ओके, और कोई सिद्धांत है मैं देख लूं, कोई और सिद्धांत बाकी तो नहीं रह गया है। हम्म, एक केरोन हार्नी, केरोन हार्नी ने बोला कि हारना नहीं है, यानी कि आशावादी दृष्टिकोण रखते हुए महिलाओं की हीनता का इन्होंने विरोध किया। एक ये ध्यान रखना है कि जो फ्रायड है इन्होंने बाल्यावस्था के जो अनुभव है इनको महत्वपूर्ण माना और सामूहिक चेतन पर बल दिया था इन्होंने। और ये चीजें आपको याद रखनी है। और उसके बाद में हमें डिस्कस करना है थोड़ा सा कि एक मांग सिद्धांत आता है जो हेनरी मुर्रे ने दिया, तो आ, मांग सिद्धांत हेनरी मुर्रे ने दिया। तो यहाँ पे आपको याद आना चाहिए कि मॉर्गन और मुर्रे भी कुछ है जिन्होंने कौन सा दिया, तो आप कमेंट कर दोगे मॉर्गन और मुर्रे ने कौन सा सिद्धांत दिया था, ठीक है। तो ऐसे चीजों को कनेक्ट करके I hope अब चीजें आपको इतनी याद हो गई होगी ना, क्योंकि मैं बार बार आपको रिवाइज करवा रही हूँ, तो ऑब्वियसली आपको चीजें याद हो रही होगी। हाँ, इसके बाद हम चलेंगे व्यक्तित्व के सिद्धांत के बारे में, सॉरी व्यक्तित्व मापन की विधियों के बारे में। तो व्यक्तित्व मापन की जो विधियां हैं, व्यक्तित्व तीन प्रकार की है, वस्तुनिष्ठ, आत्मनिष्ठ और प्रक्षेपी विधियां। तो यहाँ से क्वेश्चन पहला आता है कि कोई सी भी विधि है तो वो कौन सी विधि है, व्यक्तिनिष्ठ विधि है, आत्मनिष्ठ विधि है या फिर प्रक्षेपी विधि है। जैसे बोल दिया कि आत्मनिरीक्षण विधि, तो आत्मनिरीक्षण विधि किसमें आती है, है ना। तो पहला क्वेश्चन तो यहाँ से बनता है। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि अच्छा आत्मनिरीक्षण विधि है तो ये इस विधि किसने दिया, या फिर बनता है कि ये कौन सी विधि है, वस्तुनिष्ठ है, आत्मनिष्ठ है। तो ये दो चार टाइप के क्वेश्चंस जो है वो बनते हैं। तो व्यक्तित्व मापन की तीन प्रकार की विधियां होती है, वस्तुनिष्ठ, आत्मनिष्ठ और प्रक्षेपी विधियां। आत्मनिष्ठ विधियां जिसमें कौन कौन सी आती है, एक हाँ, आत्मनिष्ठ विधियों में आत्मनिरीक्षण विधि, सबसे पहले आत्मनिरीक्षण विधि। और आत्मनिरीक्षण विधि को किसने दिया था, विलियम वुंट और टीनेचर ने दिया था, है ना। आ, खुद का निरीक्षण कियो करो, है ना, किसका, खुद का ही सेल्फ निरीक्षण करना है। आत्मनिरीक्षण विधि किसने दिया, विलियम वुंट और टीनेचर ने दिया, टिचनर ने नहीं दिया, टीनेचर ने दिया। और विलियम वुंट ने एक और दिया कि परीक्षण करके सीखना। देखो अधिगम की पांच विधियां हैं, करके सीखना जो किलपैट्रिक ने जोड़ दिया, करके सीखना, निरीक्षण करके सीखना तो निरीक्षण हमारे वॉटसन करते हैं, है ना। और निरीक्षण करके सीखना ये हमारे एक विधि है जो कि कौन सी विधि है, वस्तुनिष्ठ विधि है, है ना। यहीं पे व्यक्तित्व मापन की, तो व्यक्तित्व मापन की जो आत्मनिष्ठ विधियां हैं, तो आत्मनिष्ठ विधियों में कौन कौन सी आती है, तो आत्मनिष्ठ विधियां जो है, एक तो आ गई आत्मनिरीक्षण विधि जिसको किसने दिया, विलियम वुंट और टीनेचर ने दिया। और उसके बाद आती है कि एक व्यक्ति इतिहास विधि, हाँ हम पढ़ रहे निरीक्षण विधि वॉटसन, परीक्षण करके सीखना विलियम वुंट ने, वो ध्यान रखना। और विलियम वुंट और टीनेचर ने ही आत्मनिरीक्षण विधि दिया, ठीक है। तो इसके बाद आती है आत्मनिष्ठ विधियों में ही व्यक्ति इतिहास विधि, यानी कि कौन सी विधि, व्यक्ति इतिहास विधि यानी केस स्टडी। और व्यक्ति इतिहास विधि केस, आपको क्वेश्चन आपसे यह है कि अच्छा केस स्टडी जो है वो कौन से बालकों की की जाती है, तो केस स्टडी हमेशा कौन से बालकों की की जाती है, असामान्य बालकों की की जाती है, जो नॉर्मल नहीं है उन बालकों की केस स्टडी की जाती है। और केस स्टडी करने वाले कौन है, यानी कि ये विधि किसने दी, तो ये करने वाले मैन टाइट मैन होते हैं, थोड़े टाइट मैन होते हैं, यानी कि ये किसने दी, टाइड मैन ने दी। तो ऐसे आप याद रख लोगे, टाइड मैन ने दी, क्योंकि व्यक्तित्व है। तो मैंने कहा कि असामान्य बालकों का क्या किया जाता है, एक, क्या किया जाता है, केस स्टडी करी जाती है। अच्छा, तो केस स्टडी असामान्य बालकों की करी जाती है, तो यहाँ क्वेश्चन ये बनता है कि अच्छा प्रतिभाशाली बालकों की भी क्या केस स्टडी होती है, तो बिल्कुल प्रतिभाशाली बालक भी क्या है, असामान्य बालकों में आता है, विशिष्ट बालकों में आते हैं, तो हम इनकी भी क्या करते हैं, केस स्टडी करी जाती है। सामान्य बालकों की केस स्टडी नहीं की जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। तो एक विधि हो गई आत्मनिरीक्षण विधि, दूसरी हो गई व्यक्ति इतिहास विधि, तीसरी विधि जो है वो है प्रश्नावली विधि।
ठीक है, प्रश्नावली विधि। और प्रश्नावली विधि को हमने कहा कि जो विधि है तो सबसे पहले प्रश्नावली विधि को दिया था सुकरात ने, जबकि वुडवर्थ ने इसका विकास किया था, है ना। वुडवर्थ ने इसको मनोविज्ञान में प्रयोग किया या विकास किया जो भी है, लेकिन सुकरात ने सबसे पहले ये विधि दी थी, ठीक है। ये ये हो गई कौन सी विधि, व्यक्तित्व मापन की जो आत्मनिष्ठ विधियां हैं, जिसमें पहली हो गई आत्मनिरीक्षण, व्यक्ति इतिहास विधि, प्रश्नावली विधि, और चौथी जो है वो है साक्षात्कार विधि। कौन सी विधि? साक्षात्कार। तो साक्षात्कार जो इंटरव्यू है, ये विधि कहाँ से आई? तो अमेरिका ने इंटरव्यू वगैरह, ये ये अमेरिका इनके काम है, इंडिया बेचारा ऐसे काम नहीं करता है ना। तो ये इसमें दो प्रकार का होता है, एक औपचारिक साक्षात्कार या अनौपचारिक साक्षात्कार, है ना। जहाँ मतलब अनौपचारिक मतलब ऐसे ही जैसे एक पागल है साइकोलॉजिस्ट के पास गया और आराम से अपनी अपनी बातें बता रहे हैं, भाई मैं ऐसा हूँ, ये प्रॉब्लम है मेरी, ये प्रॉब्लम है, है ना। तो वो अनौपचारिक हुआ। औपचारिक मतलब पूरा औपचारिकताओं के साथ आप क्वेश्चंस पूछ रहे हो, वो आंसर कर रहा है, मतलब ऐसे आप समझ सकते हो, है ना। तो ये चार जो विधियां हैं वो है आ, कौन सी विधियां? आत्मनिष्ठ विधियां, ठीक है। आत्मनिरीक्षण विधि विलियम वुंट और टिनेचर ने दिया कि आप ऐसे हो तो, ठीक है। व्यक्ति इतिहास विधि टाइडमैन ने दिया, और इसके बाद आता है प्रश्नावली विधि सुकरात और वॉटसन ने, वॉटसन नहीं वुडवर्थ, वुडवर्थ ने। और वॉटसन ने कौन सी दी? निरीक्षण करके सीखना, निरीक्षण विधि जो दी थी वो किसने दी थी? वॉटसन ने दी कि चाहे जो बालक दे दो वैसा बना दूंगा जैसा आप कहोगे, तो वो तो है वस्तुनिष्ठ विधियों में, ठीक है। और ये साक्षात्कार विधि है जो कि सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट हुआ? अमेरिका से स्टार्ट हुआ। इसके बाद हम देखने वाले हैं वस्तुनिष्ठ विधियां। कौन सी विधियां देखेंगे हम? हम देखेंगे वस्तुनिष्ठ विधियां। और वस्तुनिष्ठ विधियों में सबसे पहले जो आती है वो आती है भूमि समाजमिति विधि, है ना। समाजमिति विधि जो कि जे एल मोरेनो देते हैं, ये ही भूमिका निर्वाह विधि है। और भूमिका निर्वाह विधि को भी किसने दिया? इसी ने दिया। और मनोनाटकीय विधि को भी किसने दिया? इसी ने दिया, है ना। तो ये जो विधि हो गई, तो निरीक्षण समाजवादी समाजमिति निरीक्षण विधि इसी में आती है, किसमें? और दूसरी है समाजमिति विधि, तो वो भी इसी में आती है। तीसरी जो विधि है, तीसरी जो विधि है वो कौन सी है? तो वो विधि है रेटिंग स्केल विधि। और चौथी है पारिस्थितिकी परीक्षण विधि या ऐसी कुछ। ओके, तो जो निरीक्षण विधि है वो किसने दिया? वॉटसन ने दिया, ठीक है, वॉटसन ने दिया। निरीक्षण करके सीखना भी वॉटसन ने दिया, ठीक है। इसके बाद आती है समाजमिति विधि। यदि समूह का अध्ययन करना है तो वो हम समाजमिति विधि से करेंगे। और समाजमिति विधि को किसने दिया?
जे एल मोरेनो ने दिया। और मनो, मोरेनो याद आते ही एक आती है विधि मनोनाटकीय विधि, वो भी आपको याद रहनी चाहिए कि मनोनाटकीय विधि भी किसने दिया, जे एल मोरेनो ने दिया। या आता है एक विधि की भूमिका निर्वाह विधि, है ना, रोल प्ले मेथड, भूमिका निर्वाह विधि हम टीचिंग मेथड्स में पढ़ते हैं, तो ये भी किसने दिया, जे एल मोरेनो ने दिया। तो ये हमें ध्यान रखना है, जैसे ही मोरेनो आए आपको तीनों चीजें याद आ जानी चाहिए कि मनो मोरेनो ने मनोनाटकीय विधि भी दी है, भूमिका निर्वाह विधि भी दिया, और साथ ही साथ इन्होंने अपनी समाजमिति विधि भी दिया। यानी कि एक समूह का यदि आप अध्ययन कर रहे हो तो वो किस विधि से करोगे, समाजमिति विधि से करोगे। रेटिंग स्केल विधि जो कि कर्म निर्धारण मापनी विधि है, ये फ्रांसिस गाल्टन देते हैं, है ना। जो हमने पढ़ा कि गाल्टन ने सर्वप्रथम बुद्धि शब्द का प्रयोग किया अठारह सौ पिचासी में, और ये रेटिंग स्केल विधि दी अठारह सौ तिरासी में दी शायद। और इन्होंने ही व्यक्तित्व मापन, हाँ, व्यक्तिगत विभिन्नता का सर्वप्रथम अध्ययन किया था फ्रांसिस गाल्टन ने। तो जो भी योगदान है फ्रांसिस गाल्टन ने, गाल्टन ने वंशानुक्रम की महानता का जो प्रभाव है उसका अध्ययन किया था गाल्टन ने। तो जो चीजें गाल्टन ने करी हमने एक साथ यदि देख ली तो साइकोलॉजी ऐसे सलट जाएगी। फिर कुछ चीजें होती है, पहले तो हमें साइकोलॉजी को ऐसे याद रखना है, फिर और थोड़ा उसका और परीक्षण करना है और निरीक्षण करना है कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसके लिए मैं आपके सी सीटेट या पहले के आए हुए एग्जाम में क्वेश्चंस की एक सीरीज लेके आऊंगी और बहुत जल्द मैं लेके आने वाली हूँ, तो मैं आप, आ, आपको बता दूंगी मैं लेके आने वाली हूँ। उससे क्या होगा, थोड़े क्वेश्चन किस टाइप के या अपने जो अपने जो पढ़ा उसमें कुछ छूट तो नहीं रहा है, है ना, वो चीजें हमें आएगी, उससे आइडिया लगेगा कि ये चीजें भी मुझे थोड़ी और देखने लेनी चाहिए। एक बार अपना बेस तैयार हो गया ना, उसके बाद हम देखेंगे फिर चीजों को। देखो जब बेस ही क्लियर नहीं है तो सारी चीजें एक साथ आती है ना, तो हमारा माइंड खराब हो जाता है कि नहीं मुझे समझ नहीं आती है। तो चीजों को परोसा कैसे जाए, बोलते हैं ना मूर्त से अमूर्त की ओर ले जाए, तो ये प्रति मैं लगाती हूँ। अभी मैं नए नए थोड़े कुछ और चीजें आपको बताने वाली हूँ, आपको लगेगा अभी तक ये तो अच्छा बताया ही नहीं, लेकिन वो क्या है, मूर्त वाली चीजें एक बार आपके सामने परोस दी ना, फिर अब आप अमूर्त के लिए रेडी हो, तो वो प्लेटफॉर्म आपका बन चुका है। हम कुछ नई नई चीजें थोड़ी थोड़ी देखेंगे जो एग्जाम में आई हुई है, और क्वेश्चंस मैंने ऐसे छांटे हुए हैं, मेरे टिक करे हुए, जब भी मैंने पढ़ी थोड़े टफ क्वेश्चंस थे या अलग हटके कुछ क्वेश्चंस थे, तो मैं क्या करती हूँ जब भी पढ़ती हूँ, आप भी मुझे लगता है आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो, जो आपको आता है ना वो आपको हमेशा आता है। ये एक मान के चलो आप जो गलती करते हो ना, एक महीने बाद में उस क्वेश्चन को फिर से करोगे तो फिर से वही गलती दोहराओगे। ये रीजन क्या है, क्योंकि हमारे माइंड में सेटिंग बैठी रहती है, स्कीमा सेट रहता है, है ना, ये स्कीमा है, तो आप उसके टिक लगा ले कि ये वाला उस, उसको अलग से रख ले कि ये ये क्वेश्चंस है जिनको मुझे फिर से देखना है, क्योंकि आप फिर से गलती करने वाले होते हो, क्योंकि हम इसके कोई एक ही क्वेश्चन नहीं है जो हमें पता होता है कि ठीक है ये वाला क्वेश्चन है। अब जैसे हम हिंदी पढ़ रहे थे, reet के टाइम की बात है, और reet के टाइम की जब हाँ मैं और मेरी फ्रेंड पढ़ रहे थे तो ऊंट के मुंह में जीरा ऐसा कुछ आया था। तो मुझे उस टाइम ऊंट के मुंह में जीरा यानी मैंने शायद बहुत अल्प में बहुत, बहुत ज्यादा को अल्प ऐसा कुछ था, तो वो का वो मैंने उस टाइम भी वही गलती करी थी और एग्जाम में एज it is आया था, एग्जाम में भी मैंने वही गलती करी थी। तो गलतियां हम वही करते हैं। तो मेरा कहने का मीनिंग क्या है आपको कि आप जब भी जैसे क्वेश्चन सोल्व कर रहे हो, बहुत सारी आपकी, अ, बुक पड़ी है आपके पास और क्वेश्चन सोल्व करते हुए जो गलतियां आप कर रहे हो उन पे टिक कर लो कि ये इन इन क्वेश्चंस में मेरी गलतियां हुई। बाद में कभी रिवाइज करो तो केवल उन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ो, पूरे क्वेश्चंस में टाइम वेस्ट मत करो, केवल उन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ो जिसमें आपकी गलतियां हुई थी, क्योंकि वो गलतियां आप फिर से करने वाले हो। अपना माइंड देख लेना, कभी इसको आजमा के देख लेना, मैंने तो आजमाया हुआ है इसलिए बोल रही हूँ, है ना, ठीक है। तो इस टाइप की गलतियां एग्जाम में गलती होती है, जैसे अपन पेपर देते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन सोल्व करते हैं एग्जाम में, जैसे कोई एग्जाम होता है कि इतने नंबर आए तो फिर हम बहुत ज्यादा उस पर रिसर्च करते हैं कि अच्छा ये वाला क्वेश्चन मेरे गलत हो गया, इसका ये आंसर है, बहुत ज्यादा उस पर ध्यान रहता है, तो आगे वो गलती सुधर जाती है, है ना, फिर वो गलती फिर से नहीं होती है। लेकिन नॉर्मली अपन प्रैक्टिस करते जाते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चन ऑब्वियसली हमारे गलत आते रहते हैं, सही आते रहते हैं, हम इतना ध्यान नहीं देते। तो उन क्वेश्चंस के बारे में मैं बोल रही हूँ, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है मतलब एक पढ़ाई का, तो ये आपको करना चाहिए। अच्छा, हम कहाँ थे? हम थे वस्तुनिष्ठ विधियों में जो थी निरीक्षण विधि, समाजमिति विधि और रेटिंग स्केल विधि, एक है, अ, परिस्थिति परीक्षण विधि और या शारीरिक परीक्षण, ऐसे मतलब परिस्थितियां देके और फिर बालक के सामने अलग-अलग परिस्थितियां रख दी, फिर बालक क्या-क्या करता है तो उसका, उसका ध्यान करो कि क्या-क्या कर रहा है, उसके माध्यम से उसके व्यक्तित्व का मापन किया जाता है। तो ये व्यक्तित्व मापन की कौन सी विधियां हो गई? वस्तुनिष्ठ विधियां हो गई। इसके बाद तीसरा आता है प्रक्षेपी विधियां। प्रक्षेपी या प्रक्षेपण का मीनिंग क्या होता है, सबसे पहले वो मीनिंग अपन को समझना चाहिए। तो किसी, अ, अपनी जो विचार है या अपनी भावनाएं हैं वो किसी व्यक-, दूसरे व्यक्ति या किसी दूसरी वस्तु के माध्यम से हम प्रकट कर रहे हैं, अपने को अपन खुद के माध्यम से नहीं प्रकट कर रहे हैं, किसी और व्यक्ति के माध्यम से या किसी वस्तु के माध्यम से अपनी फीलिंग शेयर कर रहे हैं किसी के साथ। मतलब ये क्या है, ये प्रक्षेपी है, ये प्रक्षेपण है, किसी और के माध्यम से सेपना, प्रक्षेपण, है ना। प्रक्षेपण का वैसे आता है फेंकना, जैसे प्रक्षेपण फेंकना जो आता है ना, सारे प्रोजेक्टर होते हैं, मतलब वो फेंक के हम जैसे ओवरहेड प्रोजेक्टर है आप पढ़ते हो, तो ये, ये प्रक्षेपण का मीनिंग होता है, फेंकना एक मीनिंग होता है ना, प्रक्षेपियन फेंकना। तो प्रक्षेपण का मीनिंग जो मैंने बताया वो वाला। हाँ, इसके बाद अच्छा प्रक्षेपण जो विधियां हैं वो कौन-कौन सी विधियां हैं तो वो हम अब डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले एक विधि आती है, अ, शाही धब्बा परीक्षण विधि, है ना। तो शाही धब्बा परीक्षण विधि अच्छा किसने दिया, तो मैं बोलती हूँ कि अच्छा शाही से रोशन कर दिया, शाही से रोशन कर दिया। तो ये विधि किसने दी, हरमन रोसा ने। कब दी थी, 1921 में, ठीक है।
हाँ, इसमें जो कार्ड होते हैं पांच काले कार्ड होते हैं और पांच ही जो कार्ड होते हैं वो काले होते हैं, काले सफेद और पांच काले लाल और तीन अन्य कार्ड होते हैं। तो ये जो है स्याही धब्बा परीक्षण या इंक ब्लॉट टेस्ट, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसके बाद आता है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण टीएटी, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण। अभी हमने देखा था मांग सिद्धांत, तो मांग सिद्धांत मुर्रे ने दिया था, मॉर्गन मांग सिद्धांत मुर्रे ने दिया था। तो प्रासंगिक हेनरी मुर्रे ने, और प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण टीएटी किसने दिया था? ये मॉर्गन एंड मुर्रे ने दिया था। ध्यान रखना है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण में इकतीस कार्ड होते हैं, दस मेल के लिए, दस फीमेल के लिए, और टेन जो कार्ड होते हैं मेल प्लस फीमेल के लिए, और एक जो कार्ड होता है वो खाली होता है, है ना। अभी तक आपको ये चीजें आ रही होगी समझ, है ना। दस मेल के लिए, दस फीमेल के लिए, दस मेल प्लस फीमेल के लिए, और एक जो कार्ड है वो खाली होता है। इकतीस कार्ड इसमें लिए गए हैं, ठीक है। ये कौन सा है? ये है मेनली अपन को इतना ही याद रखना, इतनी चीजें हमें याद रहती है। तो पहला था हरमन रोसा, रोसा ने शाही से क्या कर दिया? रोशन कर दिया, शाही से रोशन कर दिया हरमन रोसा। उसमें का, पांच काले सफेद, काले लाल, है ना, इस टाइप के कार्ड लिए थे। और ये जो है वो क्या है, कौन सी विधि है? टीएटी, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, है ना, मॉर्गन और मुर्रे, ठीक है। हेनरी मुर्रे ने कौन सा सिद्धांत दिया था? मांग सिद्धांत दिया था। इसके बाद हम बात करते हैं, एक था जो बालक अंतर्बोध परीक्षण, है ना। तो बालक अंतर्बोध परीक्षण और प्रौढ़ अंतर्बोध परीक्षण दोनों ही जो दिए थे वो लियोपोल्ड बेलक ने दिए थे। हमें लियोपोल्ड में तो याद रखती हूँ लियोपोल्ड बालक से, लियोपोल्ड पता नहीं क्या नाम है, मैं बेलक ऐसा कुछ है तो मैं तो बोलती हूँ कि ये बेलक नहीं है, ये तो बालक ही है जिसने बालक अंतर्बोध परीक्षण और प्रौढ़ अंतर्बोध परीक्षण भी किसने दिया, तो इसी बालक ने दिया प्रौढ़ अंतर्बोध परीक्षण। एक आता है कि अर्नेस्ट क्रिश ने इसका विकास किया, तो क्रिश नाम के बालक, क्रिश बालक का क्रिश का नाम रखा है, तो क्रिश नामक बालक ने इसको क्या दे दिया, विकास कर दिया, ठीक है। तो प्रौढ़ अंतर्बोध परीक्षण या बालक अंतर्बोध परीक्षण जो है वो किसने दिया, तो अर्नेस्ट क्रिश, सॉरी सॉरी किसने दिया, बालक नहीं दिया, लियोपोल्ड बेलक ने दिया, क्रिश ने तो इसका विकास किया। अच्छा, एक आती है वाक्य पूर्ति परीक्षण। क्या आती है? वाक्य पूर्ति परीक्षण। तो ये दिया था पाइने और टेंडलर ने वाक्य पूर्ति परीक्षण। तो मैं इसको बोलती हूँ कि टेंडलर को मैं हैंडलर पढ़ती हूँ, और हैंडलर यानी कि हैंड, हैंड से सेंटेंस को कंप्लीट कर दो, क्योंकि वाक्य पूर्ति परीक्षण है ना, तो वाक्य सेंटेंस कंप्लीट करो किससे, हैंड से। तो वाक्य पूर्ति परीक्षण हैंडलर, हैंडलर नहीं है एक्चुअल में टेंडलर है। तो टेंडलर के साथ पाइने और टेंडलर ने वाक्य पूर्ति परीक्षण दिया। तो I hope और कोई विधि बची हुई होगी तो मैं देख लेती हूँ कि कोई भी विधि है जो बची हुई है क्या। हाँ, बालक अंतर्बोध परीक्षण हो गई, वाक्य पूर्ति परीक्षण हो गई, और मनोविश्लेषण विधि है जो एक आपको याद रखना है कि प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण जिसका भारत में जो अनुवाद किया वो उमा चौधरी ने किया 1960 में किया, ये थोड़ा आपको ध्यान रखना है। जैसे हम पढ़ते हैं बुद्धि, बुद्धि का शाब्दिक परीक्षण जो है भारत में सी एच राइस 1922 ने किया, है ना। तो पहला भारत में जो योगदान है इनका वो भी इम्पोर्टेंट है और वो भी पूछा जा सकता है। तो ये जो विधियां थी, ये विधियां है कौन सी, प्रक्षेपी विधियां। I hope मेरे से कोई चीजें स्किप नहीं हुई होगी, क्योंकि जो चीजें याद थी मुझे वो मैंने बताया, है ना। हाँ, तो ये ऑलमोस्ट ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट कवर हो चुका है कि व्यक्तित्व के जो परिभाषाएं हैं, दो तीन डेफिनेशन जो इंपॉर्टेंट है तो ये हर बार पूछी जाती है, वही हमें पढ़ना है। बाकी तो बहुत सारी डेफिनेशंस है, हमें इतनी याद भी नहीं रहती और करना भी नहीं है, ठीक है, जो पूछी गई है। अब और क्वेश्चंस आप जब भी सोल्व करो तो कुछ कोई एक दो डेफिनेशन नहीं आ जाए तो उसको और अपने याद कर लो, लिख लो, तो वो एक एक दो दो तो बाद में याद हो जाती है। लेकिन एक साथ अपन दस डेफिनेशंस है उनको देखे तो दिमाग खराब हो जाता है, फिर नहीं तो वो दस याद होती है और नहीं एक दो याद होती है। इसलिए थोड़ी थोड़ी करके जो पूछी गई है उनको याद रखो, फिर राम भरोसे रहो। <laughs> भाई अपन अपनी तरीके से पूरी मेहनत कर रहे हैं, उसके बाद कुछ भी आ जाए तो ये तो अपनी मर्जी है, फिर अपने किस्मत है, है ना, क्योंकि एक बार अपनी मेहनत पूरी कर लो। अब जैसे मैथ्स में हुआ था, मैथ्स का भी जो first grade का पेपर था, मैनेजमेंट के 30 क्वेश्चन आते हैं सेकंड पेपर मैथ्स वाले में, तो ऐसे हम मान, हम लोग मान के चलते हैं कि 30 दूनी 60, क्योंकि ये इन, इन क्वेश्चन को तो फटाफट आंसर करना होता है, पता है तो आंसर आ रहा है, तो मान के चलते हैं कि 60 में से अच्छे क्वेश्चन, अच्छे नंबर इसमें से आ जाएंगे, है ना, तो ये मैथ्स को थोड़ा एक पुश दे देंगे। लेकिन इस बार इतना टफ पेपर आया गया, 30 क्वेश्चन वो अटेम्प्ट करना इतना मुश्किल था, शायद 20 ही नहीं हुए होंगे, है ना, बहुत टफ पेपर आया था, अजीब अजीब से क्वेश्चन आए थे। तो ठीक है, वो हमने रख दिया कि ले ये भगवान भरोसे हैं, फिर इतनी भी उनमें नहीं, वो सबके लिए टफ है तो वो किसी को नहीं आते हैं, तो इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, नहीं इजी चीज तो हमें गलत बिल्कुल नहीं करनी है, है ना। तो इजी गलत होती है तो फिर अपने साथी लोग उसको कर देते हैं। अब जैसे पेपर टफ आया था first grade का, है ना, मैंने ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, पेपर जब टफ आए तो क्वेश्चन कम अटेम्प्ट करने चाहिए, मैंने ज्यादा करे थे, कम करना चाहिए था, थोड़ी अच्छी रैंक और आ जाती क्योंकि नेगेटिव कुछ ज्यादा चले गए थे, है ना। हाँ, तो ये स्ट्रेटेजी एक पेपर की होनी चाहिए। तो टफ आया तो सबके लिए टफ है, तो किसी को नहीं आता है तो उसमें टेंशन नहीं है, है ना। इजी वाला अपना गलत हो जाता है तो फिर अपने साथी लोग जो है वो उसको कर देते हैं और अपना गलत हो जाता है। तो ऐसी गलतियां हमें नहीं करनी है। और बहुत ज्यादा कि बहुत मैटर पढ़ के जो सब कुछ वो याद नहीं रहने वाला है। मैटर कम पढ़ो, लेकिन कम पढ़ो उसको बार बार रिवाइज करो, जो पढ़ो कम से कम वो याद होना चाहिए, उसका कुछ आउटपुट मिलना चाहिए। मैं इसी थ्योरी को लेके चलती हूँ हमेशा, किसी भी एग्जाम में बहुत ज्यादा मैटर पढ़ने का मीनिंग कुछ भी नहीं होता है, वो याद नहीं रहता है तो क्या मीनिंग है इतनी मेहनत का, है ना।
तो I hope ये आपको रिवीजन क्लास अच्छी लगी होगी और इस टाइप से हम हर एक टॉपिक का रिवाइज करते रहेंगे, साथ ही हम क्वेश्चंस भी लेके आएंगे, उससे हम और जो है टॉपिक को क्लियर कर लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप मस्त रहे, खुश रहे और पढ़ते रहे। Have a good day, bye bye.